janhvi kapoor अपनी स्पाई थ्रिलर फिल्म के साथ दस्तक दे चुकी है। फिल्म का उलझ के टाइटल के साथ फैंस उम्मीद कर रहे होंगे कि ये फिल्म प्योर स्पाई थ्रिलर का तड़का लगाकर लोगों को उलझाने में कामयाब हो सकेंगी, लेकिन सच्चाई ये है कि फिल्म का जैसा नाम है वैसी ही वो खुद उलझ गई। janhvi kapoor और गुलशन देवैया की फिल्म जलेबी जितना भी लोगों को ये सीट में बैठने पर उलझा नहीं सकी। राष्ट्रीय पुरस्कार विजेता सुधांशु सरिया द्वारा निर्देशित फिल्म उलझ देशभक्ति फिल्मों की श्रेणी में आती है, लेकिन ये फिल्म देशभक्ति पर एक उल्टा कार्ड खेलती है। स्पाई थ्रिलर का अपना अलग ही तिलिस्म रहता है। फिल्म उलझ यूनाइटेड किंगडम में भारतीय दूतावास में एक युवा सरकारी अधिकारी सुहाना भाटिया, janhvi kapoor के इर्द गिर्द घूमती है। एक विरासती परिवार से आने वाली सुहाना के सिर पर भाई भतीजावाद के बादल का बोझ है, जबकि वह यूके में अपनी नई स्थिति के बारे में अपने दिमाग को लपेटने की कोशिश कर रही है। इस बीच उसकी मुलाकात एक रहस्यमय आदमी एक पार्टी में होती है और वह नकुल शर्मा, गुलशन देवैया। पहली ही मुलाकात में वह नकुल से इतनी इंप्रेस हो जाती है कि उसके साथ इंटीमेट हो जाती है, जबकि नकुल की असली पहचान कुछ और ही होती है। वह सुहाना को उसके प्राइवेट वीडियो के आधार पर ब्लैकमेल करके गोपनीय सूचनाएं हासिल करने लगता है और सुहाना इस जाल में बुरी तरह उलझ जाती है। अब सुहाना इस जाल से बाहर कैसे निकलती है? उसको फंसाने की यह साजिश किसने रची होती है? उनका मकसद क्या होता है? यह फिल्म देखकर ही जानना बेहतर होगा। फिल्म सेकेंड हाफ के आते आते कहानी लोगों को बोर करने लगती है। स्क्रीन प्ले इतना ढीला है कि आप इसके खत्म होने का इंतजार करते हैं और फिर आपको समझ आने लगेगा कि इसका नाम उलझ क्यों है। एक्टिंग का बात करें तो janhvi kapoor के लिए साल 2024 काफी अहम है। Film mister and Mrs Mahi में उनके एक्टिंग की तारीफ हुई। इस फिल्म के बाद उलझ में भी उनका काम बेहतर होने की गुंजाइश थी, लेकिन अपने कमजोर किरदार के चक्कर में वह लुभाने में कामयाब नहीं हो पाई। खुद को स्थापित करने में उन्हें अभी खुद को और मांझना होगा। फिल्म में गुलशन देवैया ने अच्छी एक्टिंग की है। रोमांस से लेकर विलेनगिरी तक करने में वह कामयाब हुए। रोशन मैथ्यू, मियांग चैंग, आदिल हुसैन संग दूसरे कलाकारों ने अपने किरदारों में जान फूंकने की कोशिश की है। फिल्म की सिनेमेटोग्राफी, बैकग्राउंड स्कोर, कॉस्ट्यूम जैसे तकनीक पक्ष मजबूत है। म्यूजिक के मामले में शौकन गाना सोशल मीडिया पर हिट हो चुका है। कहानी में कुछ अच्छे ट्विस्ट एंड टर्न जरूर है, लेकिन डायरेक्टर सुधांशु सरिया ने एम्बेसी और हाई कमीशन जैसी वीवीआईपी जगहों पर सुरक्षा और प्रोटोकॉल की जिस तरह धज्जियां उड़ाई हैं, उससे यह कहानी अपनी विश्वसनीयता खो देती है।